om shanti. आज दिनांक 22 july 2022 बाबा ने महावाक्य में हम बच्चों को जो वरदान दिया, वरदान का मनन कर उसका स्वरूप बनेंगे। बाबा वरदान में बोले, तपस्या द्वारा सर्व कमजोरियों को भस्म करने वाले फर्स्ट नंबर के राज्य अधिकारी भव। आज बाबा हम बच्चों को फर्स्ट नंबर के राज्य अधिकारी भव का वरदान देते। वरदान में बाबा कहते, तपस्या द्वारा सर्व कमजोरियों को भस्म करने वाले फर्स्ट नंबर के राज्य अधिकारी भव। डिटेल में बाबा कहते, फर्स्ट जन्म में फर्स्ट नंबर की आत्माओं के साथ राज्य अधिकार प्राप्त करना है तो जो भी कमजोरियां हैं उन्हें तपस्या की योग अग्नि से भस्म करो। अर्थात बाबा आज हम बच्चों को संपूर्ण संपन्न बनने की युक्ति बताते, तपस्या की योग अग्नि में अपने सभी कमी कमजोरियों को भस्म करो, क्योंकि बाबा निस्वार्थ स्नेही है। हर बच्चा बाबा के लिए समान है। पहला मणका भी और लास्ट मणका भी बाबा सबको समान वरदान देते, समान गुण ज्ञान तथा शक्तियों से सजाते, पर बच्चे लेने में नंबरवार हो जाते। तो बाबा आज कहते, अपनी कमी कमजोरियों को तपस्या की योग अग्नि में भस्म करो। यदि फर्स्ट जन्म में फर्स्ट नंबर की आत्माओं के साथ राज्य अधिकार प्राप्त करना है तो अर्थात कृष्ण के साथ कृष्ण की दुनिया में आना है फर्स्ट दिन फर्स्ट नंबर की आत्माओं के साथ, उस, उसके लिए एक भी कमी कमजोरियों का अंश ना हो तो तपस्या की योग अग्नि से बाबा का तात्पर्य है कि निरंतर एक बाप की याद की लगन में मगन रहो, एक बाप को साथी सहयोगी बनाकर अपने साथ रखो, उस सर्वशक्तिमान को अपना सब कुछ अर्पण कर दो।
बाबा की मदद मिलेगी, कमी कमजोरियों को दूर करने का बल मिलेगा। तो बाबा तपस्या की योग अग्नि में एक एक कमजोरी के अंश के वंश को हटा देना, एक एक विकार के अंश के वंश को हटा देना, संपूर्ण संपन्न बन जाना। क्योंकि फर्स्ट नंबर की आत्मा के साथ आना है तो उसके जैसा सोलह कला संपूर्ण, सर्वगुण संपन्न, संपूर्ण निर्विकारी, संपूर्ण अहिंसक, मर्यादा पुरुषोत्तम बनना होगा यहीं संगम पर। तो सेकंड बाय सेकंड चेक करना कि कोई कमी कमजोरी है तो बाबा मेरे साथ है, बाबा को साथी सहयोगी बनाकर उनसे बल प्राप्त कर एक एक कमजोरी को मिटा देना। क्योंकि बाबा कहते तुम ऐसी तपस्वी आत्माएं हो जिनकी आज भी यादगार झाड़ के नीचे तपस्या करते बताया जाता है। जिस प्रकार शंकर को दिखाया जाता है, ऐसे ही तुम तपस्या की अग्नि ऐसी प्रज्वलित करो कि एक एक कमी कमजोरी स्वतः समाप्त हो जाए। मन बुद्धि को एकाग्र करना अर्थात एक ही संकल्प में रह फुल पास होना। अगर मन बुद्धि जरा भी विचलित हो तो दृढ़ता से एकाग्र करो। व्यर्थ संकल्पों की समाप्ति ही संपूर्णता को समीप लाएगी। व्यर्थ संकल्प अर्थात अमानत में खयानत, व्यर्थ समय, व्यर्थ बोल, व्यर्थ कर्म। जब हम व्यर्थ से संपूर्ण मुक्त बनेंगे तो ही बाबा कहते संपूर्णता के समीप आओगे। क्योंकि जब तक मन बुद्धि एकाग्र ना हो, विचलित हो, हलचल में हो, अचल अडोल ना हो, तब तक बाबा कहते किसी भी लक्ष्य को प्राप्त नहीं किया जा सकता। क्योंकि लक्ष्य पर मन बुद्धि एकाग्र हो, उस पिता परमात्मा पर एकाग्र हो, तो ही तपस्या की योग अग्नि प्रज्वलित होगी, एक एक कमी कमजोरियां दूर होंगी और संपूर्ण संपन्न बनकर संपूर्णता को समीप ला सकेंगे। आज बाबा स्लोगन में बोले, समय को गिनती करने वाले नहीं, लेकिन बाप के व स्वयं के गुणों की गिनती कर संपन्न बनो। समय को गिनती करने वाले नहीं, लेकिन बाप के व स्वयं के गुणों की गिनती कर संपन्न बनो। अर्थात बाबा सदा मेरे साथ है, तो बाबा के जो जो गुण ज्ञान तथा शक्तियां हैं उन्हें अपने में समा लेना, ना कि व्यर्थ में समय गंवाना। तो स्वदर्शन चक्रधारी बनकर अपने स्वयं के गुणों की गिनती करना, कमी कमजोरियों को निकालकर समाप्त करना, साथ ही बाबा को साथी सहयोगी बनाकर बाबा की जो संपूर्णता है उसे अपने में समा लेना, यही बाबा कहते संपन्न बनने की युक्ति है। आज बाबा ने महावाक्य में हम बच्चों को जो मुख्य सार सुनाया, सार का मनन करेंगे। बाबा कहते हैं, मीठे बच्चे, अब दुख के बंधनों से छूट सुख के संबंध में जाना है, इसलिए पुराने कर्म बंधन के हिसाब किताब चुकतू करो। अब दुख के बंधनों से छूट सुख के संबंध में जाना है, इसलिए पुराने कर्म बंधन हिसाब किताब सब चुकतू करने हैं। प्रश्न किया बाबा ने, इस युद्ध स्थल पर बेहद की बॉक्सिंग कौन सी है? बॉक्सिंग में विजय का आधार क्या है? इस युद्ध स्थल पर बेहद की बॉक्सिंग कौन सी है? बॉक्सिंग में विजय का आधार क्या है? उत्तर में बाबा कहते, इस युद्ध स्थल पर बेहद की बॉक्सिंग है माया रावण से। अर्थात माया रावण से तुम बच्चों की बेहद की बॉक्सिंग है, इसे ही मल्ल युद्ध कहा जाता है। इस बॉक्सिंग में विजयी बनने के लिए बुद्धि में रहे हमने कल्प कल्प जीत पाई है। माया रावण पर जीत पाने के लिए पांचों भूतों का दान देना है। दान में देकर फिर कभी वापस नहीं लेना है। अगर दान देकर वापस लिया, काम क्रोध के वश हुए, तो सब भूत फिर सताने लगेंगे। गीत सुनाया बाबा ने, एक तू जो मिला सारी दुनिया मिली। धारणा के लिए मुख्य सार में बाबा कहते, बुद्धि को हद और बेहद से पार अपने शांति धाम में ले जाना है। दुख के बंधनों से छूटने के लिए ईश्वरीय संबंध में रहना है। पहली पॉइंट बाबा कहते, बुद्धि को हद और बेहद से पार अपने घर शांति धाम में ले जाना है। दुख के बंधनों से छूटने के लिए ईश्वरीय संबंध में रहना है। दूसरी पॉइंट बाबा कहते, सारे विश्व की खिदमत करने के लिए, सारे विश्व की खिदमत करने के लिए तीन पैर पृथ्वी पर रूहानी यूनिवर्सिटी खोलनी है। बेहद की हिस्ट्री ज्योग्राफी पढ़नी और पढ़ानी है। तो ये थे बाबा के महावाक्य। अच्छा, ओम शांति।